नमस्कार दर्शकों, ओम नमः शिवाय। अभी सावन का महीना चल रहे हैं तो सावन समाप्त होने से पहले कांच के बोतल में भर देना बारिश की पानी, फिर देखना चमत्कार। जो बारिश की पानी होता है ये खुशहाली और हरियाली ये दोनों चीज को लेकर के आता है। बारिश की पानी जिस प्रकार रूखे सूखे बेजुबान पेड़ पौधे पर जान फूंक देते हैं, ठीक उसी प्रकार हमारे जीवन में चल रही या फिर हमारे जीवन में भी जो आ रही परेशानी है, तकलीफ है, इसे मिटाने का काम करते हैं। ये हमारे जीवन को हरियाली बना देता है। जिस प्रकार ये पेड़ पौधे को हरा भरा बनाता है बनाता है, ठीक उसी प्रकार ये हमारे जीवन को भी हरियाली बना देता है। तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बारिश के पानी का चमत्कारिक प्रयोग बताऊंगा, चार से पांच प्रयोग, प्रयोग बताऊंगा, जिस प्रयोग से आपकी पूरे जिंदगी बदल जाएंगी। इस प्रकार की जानकारी अमूल्य होती, इस प्रकार की जानकारी वैसे प्राय हर किसी को होना चाहिए। वीडियो को पूरा देखेंगे तो जानकारी होगा, वीडियो आधे बीच में छोड़ करके जाते हैं तो इसमें आपको ही नुकसान है, क्योंकि अधूरे ज्ञान हमेशा खतरनाक साबित होता है। जानकारी पूरी तरीके से शुरू से लेकर के आखिरी तक देखते हैं तो ठीक से समझ में आते हैं। आइए जानते हैं बारिश के पानी के कुछ चमत्कारिक प्रयोग। तो सबसे पहले इसका प-, पहला प्रयोग होता है किसी भी प्रकार के घर में कलह हो उसे दूर करने के लिए। इसके लिए आपको करना क्या है, एक तांबे के बर्तन में बारिश का पानी इकट्ठा करना है और किसी भी एकादशी की तिथि को भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी ये दोनों को इस जल से अभिषेक आपको करा देना, अभिषेक कर देना है। तो यह उपाय परिवार में आपसी प्रेम बढ़ाता है, कलह को समाप्त करता है, व्यापार है, नौकरी है, करियर है, इसमें किसी भी प्रकार की रुकावट आ रही है, परेशानी आ रही है, उसे दूर करने का काम करता है। जो आपसी मन मुटाव होता है उसे भी मिटाने का काम करते हैं। अगर विवाह में किसी वजह से देरी हो रहा है और किसी न किसी कारण से जो बनता हुआ रिश्ता बार बार बिगड़ जाता है, तो एक उपाय इसका प्रयोग कर सकते हैं। तांबे के पात्र में सीधा बारिश का पानी आपको इकट्ठा कर लेना और किसी भी बुधवार को इसे गणपति जी का अभिषेक कर देना है, तो विवाह में जो देरी आ रहे हैं वह बंद हो जाएंगे। अभिषेक के जो जल की कुछ बूंद है इसे पी करके आपको भोजन ग्रहण करना है, तो विवाह में जो आने वाली समस्या ये दूर होगा, होगा आपको सुख संपत्ति धन वैभव ये सब चीज की प्राप्ति होगा। इसके साथ ही अगर लंबे समय से कोई बीमार पड़े हैं, दवाई का कोई खास असर नहीं हो रहा है, दवाई ठीक से काम नहीं कर रहे हैं, तो बारिश के पानी का उपाय कर सकते हैं। प्रतिदिन आपको करना क्या है, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते हुए बारिश के पानी की कुछ बूंद आपको पीना है या फिर किसी को महामृत्युंजय मंत्र की जाप करने के बाद पिला देना है, तो असाध्य रोग भी ठीक हो जाएंगे। कैंसर जैसा भयानक बीमारी भी महामृत्युंजय मंत्र पढ़ के अगर बारिश के पानी पिला दिया जाए सच्चे मन से तो ठीक हो जाते हैं, क्योंकि देवी देवता मंत्र शक्ति विश्वास पे काम करते हैं।
हाँ, अगर कर्जे की समस्या से आप परेशान हैं, कभी-कभी ना किसी परेशानी में कर्जा लेना पड़ जाता है, लेकिन परिस्थिति ऐसा बनने लगती है कि कर्जा उतरता ही नहीं है, बोझ बढ़ता जा रहा है, तो ऐसे में बारिश के पानी को उपाय कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, बाल्टी में बारिश का पानी जमा करना है, उसमें आपको दूध डाल देना है और उसके बाद आपको भगवान शिव जी का नाम लेकर के इस पानी से स्नान करना है। ऐसा करने से मानसून का मौसम जाने से पहले आपके सिर से कर्जे का भार उतर जाएंगे। धन प्राप्ति करने के लिए बारिश के पानी का एक और मैं प्रयोग बता रहा हूं। तो आपको करना क्या है, शीशी में इसे भर करके बारिश के पानी को पूजन स्थान पर रख देना है और इसे प्रतिदिन इसे प्रतिदिन आपको फिटकरी मिला करके घर में छिड़काव करना है। तो ये घर में नकारात्मक शक्ति को समाप्त करता है, किसी भी प्रकार के होगा तो लक्ष्मी को खींचने का काम करते हैं, धन में बढ़ोतरी करने का काम करते हैं। तो आशा करता हूं कि बारिश के पानी के जो टोटके बताए हुए आपके जीवन में कल्याणकारी साबित जरूर होंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।